हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? एक बार फिर से स्वागत है आपका निउस एंड व्यूस पर और आप देख रहे हैं Today in History आज आप जानेंगे कि भारत समेद पुरे विश्रु में आज की दिन कौन-कौन सी प्रमुग घटनाए घटित हुई हैं इसके अलावा आज हम उन शक्सियत के बारे में भी बताएंगे जिन्होंने आज की तारीख में जन्म लिया है तो इस वीडियो को भीना स्किप किये अंत तक देखते रहे हैं आज के दिन यानि 26 सितंबर 1872 को न्यू यॉर्क सिटी में पहला मंदिर बना आज ही के दिन अमेरिका में 1960 को राश्टुपती पत के दो उमीद वारूं जॉन एफ कैनेडी और रिचर्ड निकसन के बीच बहस का पहली बार टेलिवीजन पर प्रसारण किया गया 26 सितंबर 1998 में सचीन तिंदुलकर ने जिम बामवे के खिलाब एक दिवसी क्रिकेट मेंच में 18 अश्र तक लगा कर देसमन हैंस का विश्शुटी कार्ड तोड़ा था आज ही के दिन यानिकी 26 सितंबर 2009 में पूजाश्री वेंकटेस ने रश्मी चकरवर्ती को हरा कर ITF महिला टेनिस टूनरमेंट का खिताब जीता था संयूत राष्ट ने 2011 में स्वक्षविकास तंधर योजना के तहट हारिद ग्रह गैसों में कमिलाने के लिए दिल्ली मेट्रो को दुनिया का पहला कार्बन क्रेडित दिया जिसके अंतरगत उसे 7 सालों के लिए 95 लाग अमेरिकी डॉलर मिलेंगे आज की तारिक में United Kingdom ने Hong Kong को 1984 में चीन के हवाले करने के लिए सहमती चताई इसके अलावा आज ही के दिन प्रसिद्ध समास सुधारक, शुच्छा शौस्त्री और स्वाधिंता सेनाने इश्वर चंद्रविद्य सागर का चन्म 1820 में हुआ था नोबल पुरुसकार विजेता, अमेरिकान अंग्रेजी लेखक टी एस इलेट का चन्म भी 26 सितंबर 1888 में हुआ था फिल्म अभिनेता और निर्माता देवानंद का चन्म भी आज ही के दिन जैने 26 सितंबर 1923 में हुआ था इसके अलावा भारत के पूरो प्रधानमंत्री डॉक्टर मर्मोहन सिंग का जैन्म भी 26 सितंबर 1932 में आज ही के दिन हुआ था भारत के प्रसिद्ध क्लासिकल डांस के इनर तक डांस कोरियोग्राफर और बैले डांस निर्माता उदर्श शंकर का निधन आज ही के दिन 1977 में हुआ था इसके अलावा आज एक विश्यस दिन है आज पुरे विश्र में विश्र मुख पथिर दिवस मनाया जा रहा है दोस्तों ये थी आज के दिन घडितों के गटनाओं की कुछ खास जानकारी आपको ये विडियो कैसा लगा निउस एन विउस के कमेंट बॉक्स में जाकर हमें जरूर बताएं आपको ये जानकारी कैसी लगी और ये आपके लिए कितना उपयोगी साबित होती है हमें ये भी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं हम आपके लिए प्रते दिन Today in History से रिलेटेड वीडियो लेकर आते रहेंगे तो देखते रहें Today in History on News and Views For more information and updates, please subscribe to News and Views